हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम डिस्कस कर रहे हैं हमारी class 6 की मैथ्स की वर्कशीट 39, डेट इज़ 25 फरवरी 2021 और आज का हमारा टॉपिक Subtraction of Integers यानी पूर्णांकों को घटाना और हम कर रहे हैं उसकी रिवीजन। तो एक बार रिकॉल करते हैं, याद करते हैं हमने क्या सीखा था। संख्या रेखा पर पूर्णांकों को जोड़ना। तो जब हम संख्या रेखा पर हमारे पूर्णांकों को जोड़ते हैं तो जोड़ने के लिए हम दाईं ओर चलते हैं और घटाने के लिए अगर यानी ऋणात्मक पूर्णांक जोड़ना है या हमें पूर्णांकों को घटाना है तो हम संख्या रेखा पर बाईं ओर चलते हैं। So to add a positive integer we move towards the right on a number line and to add a negative integer we move towards the left on a number line. तो ये है हमारी नंबर लाइन, ये है हमारा ज़ीरो। जब हम राइट पर जाते हैं तो हमारे सारे जो भी पूर्णांक हैं इंटीजर्स वो होते हैं पॉजिटिव यानी धनात्मक, और जब हम उसके लेफ्ट पर यानी बाईं ओर चलते हैं तो ये हो जाते हैं नेगेटिव यानी ऋणात्मक। तो इसी नंबर लाइन पे जब हम ऐड करते हैं, किसी संख्याओं को जोड़ते हैं, तो हम दाईं ओर यानी राइट की ओर चलते हैं। और अगर हमें नेगेटिव नंबर्स यानी जो हमारे ऋणात्मक पूर्णांक हैं उन्हें जोड़ना है तो हम लेफ्ट की तरफ मूव करते हैं यानी बाईं ओर चलते हैं। अब हमें पूर्णांकों को घटाना कैसे है? फॉर एग्जाम्पल हमें कहा गया कि 5 में से हमें माइनस टू माइनस करना है, यानी ये भी माइनस और ये भी माइनस। तो अब हम ब्रैकेट खोलेंगे, ब्रैकेट खोलते ही क्या होगा, हमारा ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा प्लस, तो माइनस माइनस प्लस और ये बन गया फाइव प्लस टू यानी पाँच जमा दो सात। इसी तरह माइनस टू में से हमें माइनस करना है माइनस सेवन को, फिर एक माइनस ब्रैकेट के बाहर और एक अंदर। ब्रैकेट ओपन किया, माइनस टू तो एज इट इज़ है, और ये जो माइनस था इस पर ब्रैकेट का माइनस भी आ गया और ये बन गया प्लस और ये आ गया सेवन। और ये जमा करनी तो हमें आती है, बड़े नंबर में से छोटे नंबर को माइनस किया और बड़े नंबर का साइन लगा दिया, हो गया ये। तो इसी ढंग से हमें हमारे जो ऋणात्मक पूर्णांक हैं हम उन्हें जोड़ सकते हैं, या हम सिंपली ये कहें कि हम जो हमारे इंटीजर्स हैं उनको सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, माइनस कर सकते हैं। अब देखें आगे, नेक्स्ट है फाइंड। अब हमें कैलकुलेशन करनी है तो सबसे पहले हमें जो फर्स्ट पार्ट दिया है वो है सेवन माइनस माइनस सेवन। तो मेथड वही, ब्रैकेट ओपन करेंगे, माइनस और माइनस क्या हो गया प्लस, तो सात और सात कितना आ गया चौदह।
दूसरे में 10 में से घटाना है हमें माइनस पंद्रह को, फिर से bracket open, minus minus plus, शाबाश, तो टेन प्लस फिफ्टीन हो गया ट्वेंटी फाइव। अब थर्ड पार्ट पे आ जाएं, ट्वेंटी फाइव, पच्चीस में से माइनस करना है माइनस सैंतीस को, तो ब्रैकेट ओपन किया तो प्लस माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, और इसे जोड़ के हमें क्या मिला, ये मिला हमें सिक्सटी टू यानी बासठ। अब फोर्थ पार्ट पे आ जाते हैं, माइनस का बारह माइनस माइनस ट्वेल्व। अब फिर दोनों माइनस एक साथ, ब्रैकेट ओपन किया, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, ये वाला माइनस तो ट्वेल्व एज इट इज रहेगा, यहाँ पर आ गया प्लस, तो माइनस बारह और प्लस बारह क्या हो गया, ज़ीरो। अब आ जाते हैं फिफ्थ पार्ट पर। फिफ्थ पार्ट में क्या है, माइनस थ्री, फिर माइनस करना है माइनस टेन को, फिर माइनस है माइनस ट्वेंटी फाइव। रूल वही रहेगा, तरीका वही रहेगा, ब्रैकेट ओपन करते हैं, ये तो माइनस थ्री ही है। अब यहाँ ये माइनस और माइनस क्या बन गया, प्लस, ये हो गया टेन, ये माइनस और माइनस भी प्लस कट हो गया, तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव। तो अब हमारे पास आंसर क्या हो गया, ये तो माइनस तीन है ही, और पच्चीस और दस पैंतीस, पैंतीस में से तीन गए बत्तीस, और बड़े नंबर का साइन यानी प्लस का साइन हमारे पास आ गया, हो गया सॉल्व। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमें क्या दिया हुआ है, subtract minus one thirty from minus one twenty four, यानी माइनस एक सौ चौबीस में से माइनस एक सौ तीस को घटाइए। तो अब इसे ज़रा सही से लिखें हम कि माइनस एक सौ तीस को घटाना है हमें किस में से, माइनस एक सौ चौबीस में से। तो अब हम इसे किस ढंग से लिखेंगे, माइनस एक सौ चौबीस माइनस माइनस एक सौ तीस। तो अब क्वेश्चन के फॉर्मेट में आ गया। फिर से ब्रैकेट खोलेंगे तो ये माइनस और ये माइनस हो गया प्लस, तो माइनस एक सौ चौबीस प्लस एक सौ तीस, तो माइनस वन ट्वेंटी फोर और वन थर्टी। तो क्या करेंगे, बड़े नंबर में से छोटे नंबर को माइनस कर देंगे। तो यहाँ हमें क्या मिल गया, छः, और बड़े नंबर का साइन क्या है, प्लस का, तो प्लस का सिक्स हमारा आंसर आ गया। फिर है what is the additive inverse of minus one forty, minus एक सौ चालीस का योज्य प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। ये तो बहुत आसान है, लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि जब हमें योज्य प्रतिलोम बनाना होता है तो नंबर एज इट इज रहता है, बस उसका साइन जो है वो अपोजिट हो जाता है, यानी माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा।
अब है फिल इन दी ब्लैंक्स, यानी रिक्त स्थान भरिए। अब माइनस नौ में से क्या माइनस करें कि हमारा आंसर ज़ीरो हो जाए। तो ये रहा माइनस नौ, माइनस यहाँ पर क्या है कि ये हो जाए इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ पर होना चाहिए कोई प्लस का नंबर जिससे कि ये जी माइनस नाइन और प्लस नाइन हो जाए। प्लस नाइन कब होगा? जब यहाँ अंदर ब्रैकेट में माइनस नाइन होगा। तो माइनस नाइन प्लस नाइन हो गया ना ज़ीरो, यानी यहाँ भी हम क्या रखेंगे ब्रैकेट में माइनस का नाइन। अब है ये twenty five plus minus twenty four, तो इसे सॉल्व करना है, कैसे करेंगे? पच्चीस और प्लस और माइनस, माइनस माइनस तो प्लस होता है, प्लस माइनस में कौन आता है हमारा माइनस, तो ये आ गया पच्चीस माइनस चौबीस यानी एक, तो आंसर क्या आ गया हमारा वन। तो ये है हमारी आज की वर्कशीट। इसी टाइप के और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए अपनी एनसीईआरटी बुक से। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep practicing and enjoy maths.